ताजा तरीन खबरों को जानने के लिए अभी टाइम करें A1 News TV नीचे दिये गए सब्सक्राइब बटन को दबाए और नोटिफिकेशन के लिए दिये गए बैल आइकन पर क्लिक करें हमारे वीडियोज को लाइक, शेर और कमेंट करें नमस्कार, A1 News TV में आपका स्वागत है, मैं हूँ कवीता मिश्रम वटिंडा से दीपु शर्मा की रिपोर्ट के अनुसार, गाउं भगता भाईका के म्यूसिपल प्रधान और अकारी पार्षत के सहीद दो मुलाजिमों पर मुकदमत दर्ष करने होने के बाद, पूर्व अकाली मंत्री सिकन्दर सिंह मलुका ने भगता भाईका थाने के बाहर धनन लगाया, मलुक के मुतावग पंचाब क्याबिनेट मंत्री गुरप्रीत कांगर, जब से मंतरी बने हैं तब से अकाली दर के कारेकरता पर जुटे मुकदमें दर्ज करवा रहे हैं, जो सारा सर गलत है। अलूका ने पुलिस प्रश्यासन पर बोलते हुए कहा कि सरकार बदलती रहती हैं जब हमारी सरकार आईगी तब पुलिस प्रशासन को दर्च की जा रहे जूटे मुकदमों का जवाब देना पड़ेगा उधर पुलिस का कहना है कि वन्वेभाग की शिकायत के अधार पर यह मुकदमा दर्च किया गया है और आगे मामले की जाच की जा रही है सब्सक्राइब दर्च कोई रॉडा नी होया कुछ नी डियस्पी मजूद है तेनोसो साथदा पर्चा चोवी पच्ची बंदे बाई ने पाते नाड़ अनप शाते साइंक ले अशा असी जाके आई जी नूं मिले डियस्पी नूं सद्या गया मौके थे मौके दे डियस्पी बाई कहाना जी मैं उत्ह ते हाजर सी उत्हे कोई गोली नी चली कोई चेकडा नी होया किसे दे साटनी बची मेरी हाजरी इता-डियसपी ने फिर भी हालता ही ओप उर्चापर्चा कैसल नी होया हले तैशील नी यह दूंवाई नहीं बढ़कोगी दोड़ होगी तोनी इस सब्सक्राइब जो पर लिखेंग। विए जो शोपनारी सब्सक्राइब ऑफ दाने शच्चराइब पोड़ी करते हैं विए जो समधियों बढ़ें किती हैं करें जो डेखेंगे करें तुपतीश जनाए एक चार वेक्टी ने पर देनी चारी है पिछले दिनों खालसा दिवान के खालसा गर्ल कॉलेज की प्रिंसिपल को निकालने का मामला सामने आया था जिसके बाद स्टाफ द्वारा इस सिफात दे दिया गया था जिसको जातिवात की तुनना दी जा रही थी इस संबन में आज खालसा दिवान के प्रधानवा कॉले स्टाफ द्वारा प्रेस कॉन्फरेंस की गई उन्होंने इन आरोपो को सीरे से नकारते हुए कहा कि ऐसी कोई बात नहीं है इसमें जातिवात जैसा कोई मामला नहीं है उनका कहना था कि इस प्रिंसिपल को गयर पूच कर मुद्दा उठाया जा रहा है जतन दरकावर जी मसला जी सड़ा सनियोल्टी दा शुरू तो पहला यह तो डीपी नू चार्ज देता सी का जी ओ डीपी मैडम सी ये लक्षरार भी नी सी कॉल जा जी गुर्णानक देव खालसा कर लोग कालज बठाना जी सड़ा ज जन्या मी अम्णेजमेंट आहां सी ये उन्ना दे समने हे ही गल राक देसी गृण ऑनेर नीरा जीनू सद्वान करोंगे लोगे जी जी करोंगे फटा अज विटी जोशन भी हो या जनो मानसकत तौर्त भी परिसान कर देड़े रहा है यह जैना करदेशिए के जडियां सिता उनन भी 10 अगी जड़ी जड़ी आसी मानसकता और ते परिशान सीगे सीगे नारसाद अविती सोशन भी हुंदा सी ओधिकर के ज़िए अभी साड़ी जडी सीगे ग्रेड देवेच पांटमेंट होई सी नाइंटिफोर देवेच पाईसो चार हजार देशकेल देवेच ओसान जे अज जतन खा जोड़िये ता सड़ी एक लाख बाट हजार पिया बन दी है जड़ी के असी होन बती हजार एक सुठाइड पिये लह रहे हैं जड़के सड़ना सब्साफी है तक कह सड़ना शुरुत त दोजार देवेच जेदो सड़ना शानों साफ नहीं मिला शी फिर उख दोड़ना शी जड़ी पढना ली मनेजमेंट शी इनननों सिद्धू साफ अरेनों भी असी बेंती कर देड़े हैं वी सड़ना इनना तक काना करो तुषी ते बस इननने सामने ही जी कोई सीनियर ने को कोई जुनियर नहीं है गा ते काम करो वस वरिंदर सिंग बला मेरा ना है जी खालसा दवान सिरीगूर सिंग सबादा मुख से वादार है गा जी एथे जड़ी प्रेस कानफरंस कीती है कि इननने एक ठाई तीचरा ने जड़ हैगा डिसी साफ दे देती है कि अप्लिकेशन कोई हिंदू से खड़ा मसला है कोई मेरे कॉल ज़से सीनर सकैनल स्कूल कोई हिंदू से खड़ा मसला नहीं है बे बनियाद है कि इननने खाप मर गी ए इननने इजड़े खांदे सीगे झीए ना इखाद मर गी ए 14 .पीे यह ते जमीन दिती हुज श्यान कोर्चमीर नागरिक्ता संशोधन विदहक पर भटिंडा में सिख और मुस्रिम समुदाय द्वारा विरोध मार्च आज हाजी रतन दर्गा से शुरू हुआ और भटिंडा की मेनी सची वाले तक पहुँचा तहसीलदार लकवीर सिंग के माध्यम से सरकार को एक पत्र भेजा गया है प्रदर्शन कारियों की मांग थी कि नागरिक्ता सुधार बिल्को समाप्त कर दिया जाये जिसके कारण सभी समुदायों में विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं जो बादी जनता पार्टी की सरकार आई है अब पिछले साल जो है उस समय से लेके और अबेता के जनता के सकुन को बिल्कुर छीननी है पूरे देश के अंदर पूरी जनता अज बेसुकून हो रही है और जो इस किसम के कानून बना कर लाए जा रहे हैं जिससे जनता के सुकूनों को च्छीना जाता है उन कानूनों को ऐसे कानून को बंद किया जाए और देश में अमन शानती लाए जाए बस ही हमारा कहना है जड़ा पाजपादी सरकार बलों मोदीते अमतसादी जोडी बलों जो सीए भी बेलले आके एक अनार सी किड़ा कनून बढ़ाया गया है करो अची जड़ी है जड़ा मुस्ल्म पाईते नार आणे एसक गालत बेचार श्रेक हैं क्योंकि एक बहुत ही गलत जड़ा बेलले आंद आगया है जी दे जड़ा आम लोकानों अपनो अपने देश देवेचिए दसना पऊ के मैं काऊन है एक अईदू खातरनाक कनून की हो सागता है कि एक देश दे नागरकान आ रही देश दी सरकार चुनी होई ही जड़ी है वो तका कर रही है आज जा एहे बेल्ल मुसलमान ना ते ले अंदा गया है ते कल नू एहे सिखानी बारी है एक बहुत बड़ा कना उनी जड़ा है का एक अगर माच्छ दे हंजू नाबा होना उनना ने उत्थे बेल्ल दे हक दे विच्छ बोट पाई है पहला ते नसो सत्तर दे जड़ा है ता रहा दे विच्छ तेहों सीए भी जड़ो बेल पास होया है इस करके जेकर बेल बापस तरह तो ना ले आ गया ता देश दे आज जड सीर्टों लेके ठले कन्या कमारी तक साम तक तुछी सारे मीडिया दे विच्छ देखे जो बहुत अखलात हमारे है इस जड़े नतीजेया हो बीजेपी सरकार पुछ तनली त्यार रहे जेकर ना इसनों बापस ले आ गया था सारे ही पाई जड़े ने रड़के थे करोश मार्च गीता डी सी सावनों मेमरान पगरा देता है वे इस वास्ते कि जो भी कारे कनून मुद्धी सरकार वार वार लेके आ रही है किते 370 तर अनूं खत्म कर दिया किते सिखा दे मगर बेंदी है होन भेर एकोना ने नमा कनून सब्सक्राइब कर दो बहुत जाद आनूं काट गिंदी है नो ठेस पहुंचुगी उनना दे मतलगते होना सारे नो काट गिंदी है देश शड़ना बहुगा असी पुछना चाहने पेक देजे हैं लगून दाते हैं सारे जामागे किते ते दूजी का लेसी इस बेल दा वरो कर देख दिक आड़ा एं उनना ने किता आया असी उस बिल्दा दल खाल सा जथे बंदी वलों सोब समच्छिया से एक मुसल्म में हसाई जिन्यामे जद्रबंदिया ने सारे उदर रखे आजी वदा ब्रोद कर देयां कि असी एक कुनोन के भी पास नहीं हो देबागे जड़ा मोदी सरकार ने फैंसला लेता है बहुत ही गल्द फैंसला लेता गया जिसनाल मुसल्मान पाई चारे नो एक बार रखे गया मते दे मुताबिक ते साड़ा प्रोटेस्टा जगा जगा ते हो रहा बठेंटे शहर देविच साड़े बलों कठा प्रोटेस्ट कीता ज हिंदू पाई चारे दे भी है मुसल्मान पाई चारे दे भी शामला एप बेल जिड़ा बापस लेता जावे साड़ी एही सरकार तो मंगा भारते किसान संके संग्राहा को द्वारा भटिंडा सची वाले के सामने एक प्रदर्शन आयोजित किया गया जहां फरीत कोट पुल मां दर्श किया जाना चाहिए अशारे ते उत्वों दे प्रशाचने अत्रुगाई दे गोले सिटे या उत्थे पाणी गया बशाड़ा अमार गया लाठी चार्ज किते आ उन्ना समान दी पान तोड किती आया टेंट बगेरा पट्टे आगया सारा ओ असी सारे हो ये मंग कर देया जब बी ओस जड़ी ज जान समानों दा बावस किता जावे ए मंग पत्र ही सारे पंजार दे वेचे गलाल जान कातर ये असी सारे जिला हैड कोट्राइं तार ने रहे जी दी कडी कातर अइथे असी बठेंडा जिला कमेट्टी बलों भी तर ना देतर बस अगली ओ कमेट्टी भी लाड रही या उत आसी वी हां चहां माँ दे ओधे भी साथी जथे बंदी पेचे शामला साध अधा जला हो ते अगला जो भी होगा जे सरकारों ना नहीं तबूधी ता अनसाफ लैन लोग जान दे आप हिला भी लाए ये शंगार्शा देजोरती मिलना शंगार्शन और जिकरांगे तो तो शाम इनन दी जैते बंधी ते वाद बंधा थो आए जिसान साथी। मेरा कि मैं जैते बंधी ने पासका ते दा ज़ा पुर्शासन आ पुरिस पुर्शासन पर फिंडा दा हुआ है ना ने तो टेस्ट कीता ते शांती में इता तो सड़िना बहुत विकते हैं जित तक एहें ज़ीटिटी विधिकी है भीकोट जले भी औस वन दी मनगपतर मेंने सॉंपया गया नहीं तो दिना पूरा प्रसे ना पूरूं केन ने तो दो आफ इसे ना जिटी नोटें म ट्राफिक रूल तोड़ने वालोंdaughter सरकार नीक सान नया पंजा जीम नियम तोड़ने वालों पारी जुर्माना भरना पड़ेगा पंजाब की गरीब जनता अभी टैक्स 4 के बड़े रेटों, सरकार द्वारा लगाये उन्हे टैक्सों तो west 2013 सिर्थ और निकली ही नही sut दिया गया जिसे ट्राफिक नियम तोड़ने वालों को कोई भी नहीं बचा सकता दूसरी तरफ जनता का कहना है कि सरकार दौरा लोगों को लूटने के रोज नए नए हतकंडे अपनाए जा रहे हैं अगर ऐसा ही चलता रहा तो गरीब आदमी का जीना मुश्किल हो जाएगा जो सरकार वो लोगों चलान होले सिस्टम किता गया है ओ चीज ते अज दिया हो सड़का नहीं हो सकता जो चलान है जो सरकार ने जो आवड़ा किता है उधना पर अजी खोश नहीं हो चीज ते भी ना चलान किता जावे जड़ा गवोटेक्स है गलत लग रहे है गवोटेक्स लेह रहे है पर गवोट बुरा हाल होया पर हर जगा दे सड़का दे गवोटे अपर अप सारे नहीं पता है मिन्नों दसन दी लोड़नी अपर ख़वारां चीपड़ दे हैं कोई एक्सीडेंट हो गे रहा दरून तो सवेरे तो अंदर आदी तो अंदर गवोटे सटकाने बचाले पर अज दा टैम अपर देख दे अखवार पढ़ दे हैं रोज दो तरन का अर्देच्राग खतम हो चुके हैं जो दो भी अखवार पढ़ दे हो तो मन बहुत दोगदा भी यह जे अज एक कासी एक पास से गव नोटिफिकेशन जो जारी किता है पंजाब गवर्मेंट कैप्टन साहब कहने सी पंजाब देच लागू नहीं करांगे क्योंके बहुत गल्त है बहुत मेंगा जिड़ा ट्रांसपोर्ट दे उत्ते जिड़े टेक्स लाए गए गया लोकां वास्ते वही काल टेक्स बहुत ह जादा ने पर इनना दा फैदा कोई नहीं है पहले ही जड़े करनूना साथे बहुत बदिया बढ़े हो इसी ट्रांसपोर्ट बारे जड़े दिनों देने है ज़ादा मेंगा करी जनता है यह बहुत ही मारी गल्ला है क्योंके जड़ा साथा समाज है आप आदमी है जड़ा गरीव है ओ पहले ही पिस्से आवे हैगा महगाई ना इननी महगाई है तुसी देखलो सबस्या देखलो प्याइ देखलो आई ने मेंगे है टेक्स साहते टेक्स गवश्मेट लाई जन दी है जड़े पास से कहन दी है खियानने साथे खाली नेगी और ट्रांसपोर्ट दा अज़ेडा साड़े ते कहड़ा चलाया जानता दे उत्ते इबहुत ही निंदन जोग है असी कहने है अभी साड़े पिंजाव दे विच लाग्डू नी होना चाहिंग दा जदो के गौश्यानने पर नवास्ती टेक्स ला रहे ने एक पासे जदो जी एस्टी लाया सी वो दो स ले नूँ उपर चक्की जान दी है आवदियां जेबा पर ही जान दी है पर गरीव जानता थे आम आदमी बल कोई त्यान नी दता जा रहे हां ना कोई चेकिंग नहीं हो रही अब सरावदियां को दाफ्तरां दे विच बैठे है कोई किते जानी रहा ना किसे नूँ चेक कर जाएँ नहीं है आवदियां जान दी है जिसु करना चाही है जेड़ियां ऐसी में न्यदा डिये बिकाये हैं जदो के दूजे पासे दूजियां सरकारा ने देता मलाजमा न एक एक लाखर पिया है रखी बैठे है इनन उजाल्दी शू करना चाहीं चाहीं जिरियां बटिंडा जिला परीशत की वोटिंग रिजल्ट आने पर हुआ हंगामा हारे हुए कैंडिडेट और उनके वरकरों ने रोड जामकर पंजाब कैबिनेट मंत्री गुर्पीत कांगर के खिलाफ लगा उनका आरोप है कि पूरी वोटिंग नहीं होने दी गई और वोटों में की गई है हेरा फेरी उमिदवार सुखपाल कॉर द्वारा जीते हुए कैंडिडेट मंजीत कॉर पर आरोप लगाये जा रहे हैं कि चार वोटों की हेरा फेरी हुई है जो की हाथ खड़े करके ही डाली गई है अब हारे हुए केंडिडेट और उसके कार्यकरता दोबारत जिला परिशत के चुनाव की मांग कर रहे हैं ताहि जनननननuciones में ज सकी कार्यकरत दोबारत जननने हैं ज़या सांड़ी है को जब रहो है और बैदा में पीचे राला रहा रहे हैं तक एंदा नहीं अchosर, बैद रहा है बॉस्ता बॉटि नग्जी वॉटी बनाई है ज़िए पीछटा थे पीछ्टा करांगे वट शाहते क्यां जब खाल कुछ्टी? इस स्पेशल रिपोर्ट में फिलाल इतना ही ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए जुड़े रहें A1 News TV से ताजा तरीन खबरों को जानने के लिए अभी टाइप करें A1 News TV नीचे दिये गए सब्सक्राइब बटन को दबाए और नोटिफिकेशन के लिए दिये गए बैल आइकन पर क्लिक करें हमारे वीडियोस को लाइक, शेर और कमेंट करें